चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Kala Pahad. अच्छी कहानी है, ध्यान से सुनना। किसी नगर में एक सुबह एक साधु ने प्रवेश किया। साधु अपना कमंडल थामे एक घर की दहलीज के समीप पहुंचा और चुपचाप वहां जाकर खड़ा हो गया। काफी समय पश्चात जब गृहिणी बाहर निकली, अरे मेरे द्वार पर ब्राह्मण देवता। साधु को बिल्कुल चुपचाप खड़ा देख गृहिणी सोच में पड़ गई, अरे ये कैसा महात्मा भिक्षा के लिए भी नहीं कह रहे, इन्हें भिक्षा दी तो कहीं ये नाराज तो नहीं हो जाएंगे, किंतु मेरे द्वार से आज तक कोई ब्राह्मण खाली हाथ नहीं लौटा। गृहिणी कुछ फल थाल में भर लाई, मैं अपना फर्ज पूरा करती हूँ। आपने भिक्षा के लिए नहीं कहा, किंतु फिर भी मैं आपको भिक्षा दे रही हूँ, इसके लिए मुझे क्षमा करें महाराज, और भिक्षा स्वीकार करें। साधु ने चुपचाप अपना कमंडल आगे कर दिया। कैसा विचित्र साधु है, कुछ बोलता ही नहीं। उसी शाम वही साधु फिर एक अन्य मकान के सामने जा खड़ा हुआ। फिर उस घर में घर से भिक्षा लेकर वह चुपचाप ही वापस लौट पड़ा। ऐसा मौनी साधु तो आज तक नहीं देखा सुना। फिर तो उस साधु का ये रोज का नियम बन गया, सुबह शाम वह चुपचाप किसी मकान के आगे जाकर खड़ा हो जाता और जब तक भिक्षा न मिल जाती खड़ा रहता। ओ मौनी बाबा, अरे ओ दीनू रे, देख तेरे द्वार खड़े, द्वारे खड़े हैं, मौनी बाबा इन्हें भिक्षा ला दे। अरे बाबा आप ये लीजिए, भिक्षा स्वीकार कीजिए। जैसे कि बाबा जाने के लिए मुड़े, ठहरिए बाबा। बाबा क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपने यह मौन व्रत क्यों धारण कर रखा है? आखिर आप भिक्षा के लिए आवाज़ न देकर इतनी देर तक खड़े रहकर स्वयं को कष्ट क्यों दे रहे हो, दे रहे हैं? कभी कभी तो मैंने सुना कि आप आप पूरा पूरा दिन भिक्षा के लिए दहलीज पर खड़े रहते हैं, किंतु भिक्षा देने के लिए आप किसी से कुछ नहीं कहते। यह सुनकर मौनी बाबा हौले से मुस्कुराए और आगे बढ़ गए। अरे कोई जवाब नहीं दिया। जवाब कहाँ से देंगे, उन्हें तो आज तक किसी ने बोलते देखा ही नहीं। मुझे तो ये मौनी बाबा भगवान का कोई अवतार लगते हैं। धीरे धीरे वह साधु मौनी बाबा के नाम से प्रसिद्ध हो गया। मौनी बाबा, हाँ मौनी बाबा, मौनी बाबा आए हैं। लोग श्रद्धापूर्वक उनके चरण धो धोकर पीने लगे। हमारे धन्यवाद मौनी बाबा, जो आपने हमें सेवा का मौका प्रदान किया। किंतु उस दिन रोज की तरह मौनी बाबा भिक्षा के लिए एक मकान की दहलीज के निकट जाकर खड़े हो गए। ओ मौनी बाबा, मुझ मुझ अपाहिज के घर पधारे और मैं चलकर ठीक से उनके दर्शन भी नहीं कर सकती, उन्हें भिक्षा भी नहीं दे सकती। मौनी बाबा, तुम व्यर्थ ही परेशान क्यों हो जाती हो माँ? मौनी बाबा को भिक्षा मैं दे आता हूँ। जा बेटा जा, मौनी बाबा का आशीर्वाद भाग्यवान को ही मिलता है। बाबा कमंडल आगे कीजिए और भिक्षा ग्रहण कीजिए। मेरी माँ ने मेरी माँ तो चल नहीं सकती है ना, इसलिए भिक्षा देने मैं आया हूँ। बाबा आप कमंडल आगे क्यों नहीं करते? क्या मेरे हाथों से भिक्षा स्वीकार नहीं करेंगे बाबा?
इसी पल बच्चे के मुँह से चीख निकल गई, माँ, छनाक। मौनी बाबा के हाथ में खंजर देखकर वह मासूम बालक भय से कांपता हुआ पलटा ही था कि मेरे लाल, आ, खच, माँ। घिसीटते हुए पायजमा अपने बच्चे के धड़ के निकट पहुँची, चीख पहुंचकर चीखने लगी, नहीं। अरे शैतान मौनी बाबा, मेरे मासूम बेटे ने तेरा क्या बिगाड़ा था दुष्ट? उफ, ये क्या हो गया मेरे लाल, तुझे ये क्या हो गया? भिक्षा देकर लौटा क्यों नहीं रे तू? आ। रुक्मणी बहन, यह सब कैसे हुआ? कौन था वो दुष्ट हत्यारा जिसने एक मासूम बालक को इतनी निर्मता से मार डाला? मैं मैं न जानती थी कि दुष्ट मौनी बाबा मेरे बच्चे के प्राण हर लेगा। मौनी बाबा? तो क्या यह दुष्कर्म मौनी बाबा ने किया? असंभव। मौनी बाबा और ऐसा घृणित कार्य? हम तो उन्हें देवता स्वरूप समझते थे। मैं तो उनके चरण धोकर पीती थी। रुक्मणी बहन, तुम बहन तुम्हें अवश्य ही कोई धोखा हुआ। मौनी बाबा को पहचानने में तुम्हें अवश्य ही कोई भूल हुई है। कभी नहीं। मैं उस हत्यारे की हत्यारों को लाखों की भीड़ में भी पहचान सकती हूँ। वह दुष्ट मौनी बाबा के रूप में हम सबको धोखा दे रहा है। अगर वह हत्यारा मेरे सामने आ जाए तो मैं उसका मुँह नोच लूँगी, उसके वे हाथ काट डालूँगी जि, जिनसे उसने मेरे बुढ़ापे की लाठी को मुझसे जुदा कर दिया। अगर यह दुष्कर्म वाकई मौनी बाबा ने किया तो उन्हें इसका दंड भुगतना होगा। हमें फौरन पीपल वाले मंदिर चलना चाहिए। किंतु अगर मौनी बाबा ने ही यह क्रूरता दिखाई होगी तो अब वे हमें क्यों मिलेंगे, अभी पता लग जाएगा। जबकि मौनी बाबा एक अन्य मकान के आगे मौन व्रत धारण किए खड़े थे। वो मौनी बाबा आज तो ईश्वर सब मेरे घर पधारे। लक्ष्मी, अरे ओ लक्ष्मी, देख मौनी बाबा आए हैं। आज इनके चरण धोकर पीने की इच्छा पूर्ण होगी। मौनी बाबा, जरा जल्दी से जाकर एक थाल में जल ले आ। आइए महाराज, पधारिए थोड़ी देर में। महाराज अपने पाँव से छुआकर इस जल को अमृत बना दी महाराज अपने पाँव से छुआकर इस जल को अमृत बना दीजिए ताकि इसे पीकर मैं धन्य हो सकूं। मौनी बाबा के चरण धोकर धोता वह एकाक चौंक पड़ा। यह क्या, मौनी बाबा के पाँव के रोम छिद्रों से तो काला पसीना बह रहा है। वो अवश्य ही एक जल अब अमृत बन गया है, इसे पीकर मैं अमर हो जाऊंगा। किंतु जल पीते हुए जल बिन मछली के समान तड़पने लगा। हाँ, ये मुझे क्या हो रहा है? मैं मेरे गले में कांटे से क्यों चुभ रहे हैं? स्वामी, क्या हुआ आपको? स्वामी, क्या हुआ? कैसा दर्द है ये? आप मेरे जिस्म में आग लगी है। रक्त आपके मुंह से तो रक्त बह रहा है। स्वामी नहीं, ये नहीं, ये क्या हो गया है आपको? और यह महसूस करने ही के और वह यह महसूस करते ही कि उसकी सांस अब नहीं चल रही। बाबा, ये क्या पिला? अरे कहाँ गए मौनी बाबा? मौनी बाबा? वो समझ गई मेरे पति को विष मिला जल देकर खुद कहीं चले गए। ये काला जल मौनी बाबा का चरणामृत समझकर इन्होंने पिया था और पीते ही इन्होंने दम तोड़ दिया। मौनी बाबा धर्मात्मा नहीं हो सकता, वह हत्यारा है, इसने मेरे स्वामी की जान ली है, मैं उसका खून पी जाऊंगी। किसी की श्रद्धा का यह फल उसे देना तो एक धर्मात्मा का कार्य हरगिज नहीं हो सकता, यह तो सरासर पाप है।
उस ढोंगी साधु को इस स्त्री के स्वामी की हत्या का दंड मिलना ही चाहिए। हमें तुरंत पीपल वाले मंदिर चलकर उस ढोंगी को पकड़ना चाहिए। हाँ हाँ चलो। थोड़ी देर में। लेकिन पीपल वाले मंदिर से कुछ ही दूर। अरे वे रहे मौनी बाबा, हत्यारा मौनी बाबा, खबरदार कोई उनसे असभ्य ढंग से पेश नहीं आएगा। मौनी बाबा भीड़ के निकट पहुंचकर रुक गया। बाबा, हमें आपसे कुछ पूछना है। क्या आपने अपाहिज रुक्मणी के बच्चे की हत्या जैसा जघन्य कार्य किया है? क्या आपने एक गरीब किसान को विष पिलाकर उसकी हत्या की है? बाबा, आज आपको अपना ये मौन व्रत भंग करना ही होगा। हाँ हाँ, और हमें बताना होगा कि क्या कि क्या ये अक्षम्य अपराध आपने किए हैं? मौनी बाबा ने एक निगाह सब पर डाली और आगे बढ़ गए। अरे तभी पाखंडी साधु, अब तेरा पाखंड एक क्षण भी यहाँ नहीं चल सकता। तू हम तू हमें अब एक पल भी नहीं और धोखा नहीं दे सकता। दुष्ट, तू साधु के वेश में छिपा हुआ कोई शैतान है, भेड़ की खाल में भेड़िया है तू। गाँव वालों देखते क्या हो? यह दुष्ट इतने दिनों तक हमें मूर्ख बनाकर हमारी भावनाओं को ठगता रहा। मारो मारो इसे। तीरों शोर मचाती हुई भीड़ उस पर टूट पड़ी। मारो मारो। और फिर बस इस शैतान के लिए इतना ही काफ़ी है। बाकी का काम इस जंगल के भयानक गिद्ध व चील को कर देंगे। भीड़ साधु को अधमराई छोड़ वापस चली गई। तभी फड़फड़ गिद्ध एक वृक्ष पर बैठ गया और तभी हा हा, आखिर मैंने तेरा व्रत भंग कर ही दिया। हा, अब मुझे इस नगर में कोई भिक्षा नहीं देगा। अब अब तुझे इस नगर में कोई भिक्षा नहीं देगा। तू कभी Kala Pahad तक नहीं पहुँच सकेगा। हा हा। गिद्ध उड़ता हुआ साधु की निगाहों से लोप हो गया, जबकि साधु गहन ध्यान में लीन हो गया। उधर अगले दिन भोर के उजाले की किरण में हैजे के प्रकोप का अंत तक लेकर आई। भोर के उजाले की किरण नगर में हैजे के प्रकोप का आनंद लेकर आई। हाँ, मेरे पेट का दर्द, ये दर्द मेरी जान लेकर छोड़ेगा। नहीं, मैं नई वैद्य को लेकर आती हूँ। थोड़ी देर बाद, वो इसे तो हैजा हो गया है। आ देखते देखते उसके प्राण बखेरू उड़ गए। आ नहीं स्वामी, नगर में हैजे का प्रकोप बुरी तरह से फैल गया। आ मैं मरा, बचाओ नहीं। राम नाम सत्य है। नगर में हाहाकार मच गया। उफ, यह हैजा पूरे नगर को खा जाएगा। हमसे अवश्य कोई भूल हुई है जो इस पर हमें इतना कठोर दंड दे रहा है। वो कहीं हमने मौनी बाबा पर अत्याचार तो नहीं कर किया। तभी साहुचंद, जल्दी घर चलो, तुम्हारे दोनों बच्चों की हालत बहुत खराब है। और नहीं, नहीं कुछ नहीं हो सकता, मेरे बच्चों को कुछ नहीं होगा। उठो मेरे बच्चों, आँखें खोलो। ठीक उसी पल, अरे मौनी बाबा, मौनी बाबा, बाबा मेरे बच्चों की रक्षा कीजिए।
आ, मेरे बच्चे, मेरे बच्चों को होश आ गया, वे ठीक हो गए। आ मेरे लाल, माँ। अगले पल सावचंद मौनी बाबा के चरणों पर गिरकर फूट फूट कर रो पड़ा। मौनी बाबा, मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं भी उन लोगों की भीड़ में शामिल था जिन्होंने आपकी ये बात, ये मत बना, गत बना दी थी। लेकिन अब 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 जान गया हूँ कि प्राण देने वाले हाथ प्राण ले नहीं सकते। हम ही गलत थे प्रभु, हम ही गलत थे। मौनी बाबा ने अपना कमंडल आगे कर दिया। वो आपको भिक्षा चाहिए बाबा, भिक्षा मैं दूँगा, लेकिन पहले आपके इन जख्मों का इलाज करूँगा। मैं, मुझे अपनी सेवा करने से मत रोकिए बाबा। सावचंद ने मौनी बाबा के जख्मों पर दवा का लेप कर दिया और भिक्षा स्वीकार करे मौनी बाबा। सुखी रहो। है आप बोलने लगे बाबा? हाँ, क्योंकि आज तुम्हारे घर से भिक्षा ग्रहण करते मेरा व्रत समाप्त हो गया है। व्रत कैसा व्रत बाबा? मौन रहकर एक हज़ार एक घरों से एक हज़ार एक घरों में भिक्षा मांगने का व्रत। हम समझे नहीं बाबा, ऐसा व्रत आपको क्यों लेना पड़ा? इसकी भी एक कहानी है पुत्र। इस नगर में कुछ ही कोस दूरी पर एक स्थित है राम ऋषि वन, जहाँ महर्षि सहदेवाचार्य का आश्रम है। आश्रम में दूर दूर तक दूर दूर देशों के राजा, राजकुमार व राजकन्या शिक्षा दीक्षा प्राप्त करने वहाँ आते हैं। शाबाश बेटी, अब वृक्ष पर लटकी वस्त्रों की बनी उस चिड़िया को देखकर तीर चलाओ। अन्य ऋषि मुनि भी शिक्षकों की शस्त्र विद्या सिखाने, शास्त्रार्थ इत्यादि में प्रवीण करने के लिए सहयोग करते। किंतु एक दिन राम ऋषि वन में एक भयंकर अग्नि राक्षस आग्नेय न आग्नेय न जाने कहाँ से आ गया। राम ऋषि वन में आते ही उसने उत्पात मचा दिया। हा हा आ मैं जला बचाओ। उफ, यह कैसा अजीबो गरीब राक्षस था, बचाओ। इसकी देह तो अग्नि से जल रही है, भागो वरना ये सबको जला डालेगा। जंग जंगनी झाड़ियों में वह जिधर से गुजर जाता उधर अग्नि अपना तांडव मचाने लगती। शीघ्र ही एक दिन वह आश्रम में भी आ पहुँचा और ऋषि मुनियों का आश्रम, मेरे शत्रुओं का आश्रम, और राक्षस आग्नेय ये यहाँ भी आ पहुँचा। मैं तुम सब का नाश कर दूँगा। आहा उफा, गुरुदेव रक्षा करो। ठहरो, बंद करो यह हिंसा और बताओ कि तुम अकारण ही ये हिंसा क्यों कर रहे हो। खबरदार दुष्ट आग्नेय, अगर तुमने एक भी ऋषि मुनि की जान लेने की चेष्टा की तो तुम अपनी ही अग्नि में जलकर भस्म हो जाओगे। ये मेरा शाप है तुम्हें। हा हा, मेरा नाम आग्नेय है, तुम सब ऋषि मुनि मेरे शत्रु हो। तुम्हारे जैसे ही एक महामुनि ने मुझे शाप दिया था कि मेरी मृत्यु किसी ऋषि मुनि के हाथ होगी, इसलिए मैं इस धरती से तुम ऋषि मुनियों का अंत कर दूँगा। हा हा।
खबरदार दुष्ट आग्नेय, अगर तुमने एक भी ऋषि मुनि की जान लेने की चेष्टा की तो तुम अपनी अग्नि में जलकर भस्म हो जाओगे। ये मेरा साप है तुम्हें। एकाएक आग्नेय की अपनी देह जलती, आग्नेय आग्नेय को अपनी देह जलती सी लगी। घबराकर उसने सभी ऋषि मुनियों को अपनी कैद से मुक्त कर दिया। उफ, यह क्या मेरी अग्नि मुझे ही जला रही है? हाँ। सबने नदी में डुबकी लगाकर आग बुझाई। इस प्रकार आग्नेय तब हमें सब अपने हाथों से मार तो नहीं सकता था, किंतु उसने आश्रम को बहुत नुकसान पहुंचाया। अरे आश्रम जल रहा है, जल्दी करो, आग बुझाओ। यह सारी करतूत आग्नेय की है। राक्षस आग्नेय को समाप्त करने के लिए कठोर यज्ञ आरंभ किया गया। इस यज्ञ के पूर्ण होने पर यज्ञाग्नि राक्षस आग्नेय को जलाकर भस्म कर देगी। यक्ष के प्रभाव को नष्ट करने के लिए राक्षस आग्नेय ने गिद्ध का छद्म वेश बनाया और अब देखता हूँ कि कैसे पूर्ण होता है ये, ये यज्ञ। उफ, यह क्या मत्स्यार अपशगुन। तब गुरुदेव सहदेवाचार्य एकाक बड़बड़ा उठे। धूर्त राक्षस आग्नेय अपना काम कर गया। अब इस दुष्ट को समाप्त करने का बस एक ही उपाय मुझे दिखाई दे रहा बस एक ही उपाय मुझे दिखाई दे रहा है। आप उपाय बता दे गुरुदेव, हम उस दुष्ट को समाप्त करेंगे। वह उपाय है Kala Pahad. Kala Pahad, Kala Pahad की तलहटी में है मेरे गुरुदेव का कमंडल। उस कमंडल के विषय में बताते हुए मेरे गुरुदेव ने मुझसे मुझे कहा था कि सुनो वत्स, इस कमंडल को तुम तभी बाहर निकालना जब किसी संकट का कोई हल न मिल रहा हो। किंतु इस कार्य से पूर्व उस व्यक्ति को एक हजार एक घरों में मौन रहकर भिक्षा मांगने का व्रत पूर्ण करना होगा, और अगर यह व्रत बीच में टूटा तो उस नगरी की तबाही निश्चित है जिसे भिक्षा के लिए चुना जाएगा। इतना कहकर मौनी बाबा ने आगे कहा, यह कार्य बेहद धैर्य का वह जोखिम भरा था। इस व्रत के दौरान आग्नेय द्वारा व्यवधान उत्पन्न करने का भी भय था। अतः यह कार्य मुझे सौंप दिया गया, किंतु मेरी सफलता के अंतिम क्षणों में न जाने कैसे आग्नेय को मेरे व्रत का पता चल गया और उसने मेरे छद्म रूप में हत्या करके नगरवासियों को मेरे विरुद्ध भड़का दिया। किंतु मैं जानता था कि अगर मैंने ये व्रत अधूरा छोड़ दिया तो नगर तबाह हो जाएगा। अतः मैं हिम्मत व धैर्य के साथ एक बार फिर भिक्षा लेने निकल पड़ा और अतः सफल हुआ। अब मैं आग्नेय की मृत्यु की कामना के साथ Kala Pahad की तलहटी में छिपा कमंडल लेने जा रहा हूँ, किंतु बाहर निकलते बाबा, हम पापी अज्ञानियों को क्षमा कर दो, हमने आपको पहचानने में भूल की। जाओ, ईश्वर की कृपा से सब ठीक होगा। मौनी बाबा शीघ्र ही काले पहाड़ की ओर चल पड़े। मुझे उस दुष्ट आग्नेय से भी सावधान रहना होगा। वन में आगे बढ़ते मौनी बाबा एकाक चौंक पड़े। वायु एकाक गर्म हो रही है। वो राक्षस आग्नेय पीछे देखते हुए उछल पड़े। आहा, ऋषि के साप के कारण मैं तुम्हें अपने हाथों से नहीं मार सकता, लेकिन इस जंगल की आग से भी तुम बच नहीं सकोगे। आहा, वो मुझे इस जंगल से शीघ्र ही निकलना होगा। लेकिन आग शीघ्रता से फैलती जा रही थी। हे गुरुदेव, मदद करो। इसी के साथ तेज बरसात होने लगी। वो वर्षा वन से निकलते ही यही एक Kala Pahad जिसकी तलहटी में महागुरु का विशेष कमंडल है।
महागुरु का चमत्कारी कमंडल है। तभी, किंतु मैं इसकी तलहटी तक पहुंचूँगा कैसे? तभी, विलंब न करो पुत्र, प्रणाम की मुद्रा में आगे बढ़ो, अपनी हथेलियों से चीर दो इस काले पहाड़ को। फिर तभी, वो राक्षस आग्नेय का आक्रमण, मैं तुझे अंधा कर दूँगा संन्यासी, अब मुझे बचना होगा। फड़ फड़। वार बचाने के साथ ही साधु ने प्रमाण की मुद्रा में हथेलियाँ पहाड़ पर टिका दी। अगले पल मौनी बाबा ने पहाड़ को बीच में से चीर दिया, कड़कड़ाक, और महागुरु का कमंडल। मौनी बाबा ने कमंडल उठा लिया। इधर अगले पल आग ने अपने असली रूप में आ गया। हाँ हाँ तू मेरे, तू मुझे मारना चाहता संन्यासी, लेकिन मैं भी मरने से पूर्व इस धरती को जलाकर खाक कर जाऊँगा। दूसरे पल आग्नेय के जिस्म के रोम रोम से ज्वाला निकलने लगी। हा हा, हे महागुरु के कमंडल इस दुष्ट को और अधिक तबाही करने से रोक। अगले पल कमंडल से धुआँ निकलने लगा। धुएँ ने चारों तरफ़ फैली अग्नि को समेट लिया। धुएँ की लकीर राक्षस आग्नेय के सिर में समा गई। नहीं। फिर एकाएक ज्वालामुखी के समान फट पड़ी राक्षस आग्नेय की देह। आ, धड़ाम। इसी के साथ चारों ओर शांति छा गई। दुष्ट आग्नेय समाप्त हो गया। धुआँ वापस कमंडल में समा गया। एक आवाज़ गूंजी, बस अब इस कमंडल को यथास्थान रख दो। मौनी बाबा ने कमंडल यथास्थान रख दिया। जय महागुरु। एक तेज आवाज़ के साथ Kala Pahad पुनः अपने स्थान पर आपस में सट गया। कड़ाक। तभी मौनी बाबा पर पुष्प पुष्प वर्षा होने लगी। वह ये शायद मेरे गुरुदेव का प्रताप है जो मेरी सफलता पर मुझे आशीर्वाद दे रहे हैं। और फिर मौनी बाबा वापस अपने आश्रम की ओर चल पड़े। लक्ष्य इंसान से दूर नहीं है अगर लगन सच्ची हो। अब आश्रम में पूर्व की तरह सुख व शांति छा गई थी। समाप्त दोस्तों, अच्छी कहानी थी, जरूर लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों।